हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके और हमारे यूट्यूब चैनल bro pharmacy में।
जहाँ पर हम डिस्कस करेंगे बी फार्मेसी फ़र्स्ट सेमेस्टर का इंट्रोडक्शन। यहाँ पर कितने सब्जेक्ट होने वाले हैं हमारे और सब्जेक्ट का क्या क्या नाम होने वाला है, कौन से इंटरनल हैं, कौन से एक्सटर्नल है, कौन से इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और कौन कौन से इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, हम सब यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। हमारा पहला सब्जेक्ट है ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। इसका कोड है B P one zero one T. B P का मतलब है हमारा बी फार्मेसी और वन ज़ीरो का मतलब है पहला सेमेस्टर हमारा और फर्स्ट का मतलब है पहला सब्जेक्ट और टी का मतलब है यहाँ थ्योरी। तो हमारा पहला सब्जेक्ट है ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। जो आपने बायोलॉजी पढ़ी थी ट्वेल्थ क्लास में वही यहाँ पर डिस्कस होगी, वही सारे सिस्टम, बॉडी सिस्टम यहाँ पर डिस्कस होंगे। ये इसके दो पार्ट होते हैं, एक सौ एक अब यहाँ पर आ गया पहले और फिर सेकंड सेमेस्टर में भी आएगा ये। अब दूसरे दूसरा सब्जेक्ट है हमारा बी पी एक सौ दो टी, मतलब वही आ गया कि सेकंड सब्जेक्ट है हमारा और थ्योरी का सब्जेक्ट है और ये भी एक्सटर्नल है हमारा और ये भी एक्सटर्नल है। तो दूसरा सब्जेक्ट है हमारा फार्मास्यूटिकल एनालिसिस फर्स्ट। इसका मतलब है जितने भी हमारे केमिकल्स हैं, ड्रग्स वगैरह हैं, हम उसका एनालिसिस करेंगे लैब में, उसका प्रैक्टिकल वगैरह करेंगे, लेकिन हमें उसकी थ्योरी भी पढ़नी पड़ेगी। तो ये हमारा दूसरा सब्जेक्ट। हमारा तीसरा सब्जेक्ट है बी पी एक सौ तीन टी फार्मास्यूटिक्स। फार्मास्यूटिक्स का मतलब है हमारा जितना भी डोजेज फॉर्म हम पढ़ेंगे इसमें, कौन कौन सी डोज में आती है हमारी ड्रग, वो सब पढ़ेंगे इसमें। और ये सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है हमारा पहले सेमेस्टर में। चौथा सब्जेक्ट है हमारा फार्मास्यूटिकल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक से मतलब है जितनी भी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हमने पढ़ी थी इलेवन ट्वेल्थ में, वो सब हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ये भी एक्सटर्नल है हमारा और ये भी एक्सटर्नल है और इसके पेपर बाहर यूनिवर्सिटी में होंगे। अगर आपकी खुद की यूनिवर्सिटी है तो इसमें सबसे ज़्यादा जो है ये चारों के ही पेपर होंगे और यही चार ही इंपॉर्टेंट है ज़्यादा। उसके बाद आता हमारा पांचवा सब्जेक्ट बी पी एक सौ पाँच टी। पाँच का मतलब पांचवा सब्जेक्ट है और इसका कम्युनिकेशन स्किल नाम है। कम्युनिकेशन स्किल हमारा होता तो एक्सटर्नल है, लेकिन जो है इतना ज़्यादा प्रेफर नहीं करने करा जाता इसे। कम्युनिकेशन स्किल बढ़ाने के लिए ये सब्जेक्ट दे रखा, बस थ्योरी थ्योरी सब्जेक्ट होता, वैसे प्रैक्टिकल भी होता है इसका, लेकिन इतना कोई वो नहीं दिया जाता, तरजीह नहीं दी जाती इस बात को। तो हम छठा सब्जेक्ट देखते हैं अपना अपना एक सौ छः R B P T. R B का मतलब है रेमेडियल बायोलॉजी और टी का थ्योरी। ये काय कि किसके लिए है? मैथ स्टूडेंट, जिन्होंने ट्वेल्थ में मैथ पढ़ी थी उनके लिए है रेमेडियल बायोलॉजी। बायोलॉजी वही जो हमने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी थी वो अब यहाँ पर आके पढ़ेंगे मैथ वाले स्टूडेंट। और फिर एक और सब्जेक्ट आ जाता हमारा R M T. R M T का मतलब है remedial mathematics theory. Remedial mathematics उनके लिए है जिन्होंने <laughs> बायोलॉजी पढ़ी थी ट्वेल्थ में या इलेवेंथ में बायोलॉजी पढ़ी थी। ये सारे अब प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट आ जाते हैं।
जैसे एच का प्रैक्टिकल होगा, फिर फार्मास्यूटिकल एनालिसिस का प्रैक्टिकल होगा, फार्मास्यूटिक्स का प्रैक्टिकल होगा, इनऑर्गेनिक का प्रैक्टिकल होगा। इसमें सबसे ज़्यादा जो है, जो अगर हमारा इंपॉर्टेंट है तो इसमें वाइवा वगैरह है, हमें सब फाइलें वाइलें बनानी होंगी, असाइनमेंट बनाने होंगे इसमें, और हमें प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। उसके ही आधार पे हमें कॉलेज वाले हमें नंबर देंगे, जितने भी वो दें, हम उसके ऊपर भी एक अलग टॉपिक पे वीडियो बना देंगे कि हमें नंबर कैसे मिलेंगे और क्या-क्या इंपॉर्टेंट है इसके लिए। तो हमारे ये एक, एक सौ ग्यारह तक सारे प्रैक्टिकल हैं। कम्युनिकेशन स्किल का भी प्रैक्टिकल है यहाँ पर, वो भी हमें करना पड़ेगा। और एक मैथ वाले स्टूडेंट्स के लिए बायोलॉजी का प्रैक्टिकल है। ये हमने सारे सब्जेक्ट देख लिए, हमारे कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं। ये चार हमारे एक्सटर्नल सब्जेक्ट हैं, बाकी हमारे प्रैक्टिकल जो हैं ये भी एक्सटर्नल होते हैं, लेकिन ये हमारे कॉलेज में ही हो जाते हैं। बस इसके लिए वाइवा देने के लिए टीचर आते हैं लेने के लिए, वो तो हम कवर कर ही लेंगे। अब हम इसके बारे में एक एक सब्जेक्ट करके जो हमारे इंपॉर्टेंट है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे ह्यूमन एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और फार्मास्यूटिकल एनालिसिस, फार्मास्यूटिक फर्स्ट और फार्मास्यूटिकल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। और हमारा कम्युनिकेशन स्किल में हमें क्या-क्या पढ़ना है, कैसे हमें इसका प्रैक्टिकल देना है और कितना हमें इसे इंपॉर्टेंट लेके चलना है या फिर इग्नोर करना है, या फिर रेमेडियल बायोलॉजी को कितना पढ़ना है, मैथमेटिक्स में क्या क्या करना है। हाँ तो गाइस इस वीडियो को हम यहीं पर ही ख़त्म करते हैं, काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है। बस इतना ही था फर्स्ट सेमेस्टर का इंट्रोडक्शन, और बाकी ये जितने भी बचे हुए हमारे सब्जेक्ट हैं ये हम एक एक वीडियो में नेक्स्ट वीडियोस में कवर कर लेंगे सारा। और फिर इसके वीडियोस लेक्चर्स भी आने वाले हैं, H A P, pharmaceutical analysis और ये चारों सब्जेक्ट के हमारे वीडियो लेक्चर्स आएंगे, पूरी हम सीरीज़ बनाएंगे, पूरी प्लेलिस्ट। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, वीडियोज़ और आ रही हैं, अच्छा अच्छा कंटेंट आ रहा है। तब तक के लिए गुड बाय।